तो नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल दोस्तों, मैं रजनी स्वागत करती हूँ आपका हमारे चैनल The Success में। और दोस्तों आज है ट्वेल्थ में और ट्वेल्थ में का एक वीडियो आपके सामने आ मतलब आएगा जो करंट अफेयर्स का है, छोटा वाला वीडियो जिसमें फैक्चुअल क्वेश्चंस होते हैं और एक जो डेली की मेंस आंसर राइटिंग अपन करते हैं वो वाला वीडियो लेके मैं आपके सामने प्रस्तुत हूँ। तो बिना देरी किए शुरू करते हैं दोस्तों आज का क्वेश्चन। तो दोस्तों सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट आप सबने सुना भी होगा, कुछ लोगों को पता भी है कि ये क्या है और कुछ लोगों को नहीं पता है सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट क्या है। कुछ लोगों को ऐसे पता है कि भाई नई संसद बनाई जा रही है, लेकिन ये नहीं पता कि उनको उस जो प्रोजेक्ट को नाम क्या दिया गया है। तो दोस्तों उसे नाम दिया गया है सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट, ठीक है। तो दोस्तों अभी जो कोरोना काल चल रहा है, एक्चुअली तो ये जब से शुरू हुआ है जब से ही बहुत चर्चा में है, लेकिन अभी कोरोना काल चल रहा है इस वजह से और भी ज़्यादा चर्चा में आ गया है। हिंदू में इसको लेकर रोज़ कोई ना कोई न्यूज़ आती है कि सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट को भी पोस्टपोन कर देना चाहिए, लेकिन केंद्र सरकार ने अभी पोस्टपोन करने के लिए हामी नहीं भरी है। तो दोस्तों क्या ऐसे हालात हो गए, सबसे पहले तो सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट क्या है, फिर क्या ऐसे प्रॉब्लम्स आ गए हैं कि इसे पोस्टपोन कर देना चाहिए, क्यों नहीं नया संसद भवन बनना चाहिए और क्यों बनना चाहिए, है ना। दोनों ही पक्ष और विपक्ष में तर्क अपन देखेंगे। मेंस के लिए बड़ा क्वेश्चन बन सकता है, प्लस क्योंकि हाल ही में बहुत चर्चा में है तो इंटरव्यू में तो बन ही जाएगा ऐसा क्वेश्चन। तो इंटरव्यू और मेंस दोनों के उसके लेके चर्चा में है। और अगर फैक्चुअल्स की बात करें तो दोस्तों प्री में भी पूछा जा सकता है कि किससे संबंधित है, कितना खर्चा है, क्या बन रहा है, है ना। तो वो ही सब लेके मैं आपके सामने प्रस्तुत हूँ। तो सौ शब्दों में उत्तर लिखेंगे अपन, तो देखते हैं, शुरू करते हैं। सबसे पहले छोटा सा इंट्रोडक्शन देंगे कि देश में बढ़ते कोरोना संकट के चलते सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट को कुछ समय हेतु स्थगित करने की दलीलें दी जा रही हैं। कई सारे न्यूज़ चैनल्स, कई सारे पक्ष विपक्ष के जो दल हैं, विरोधी दल हैं, जो अभी जो सरकार चल रही है उनके विरोधी दल हैं, वो अभी इस विस्टा प्रोजेक्ट को और कई बड़े बड़े विशेषज्ञ इसे रद्द करने की मांग, रद्द नहीं स्थगित, पोस्टपोन करने की मांग कर रहे हैं। तो दोस्तों ये बात तो हो गई कि अभी क्यों चर्चा में है, ठीक है। अब है क्या सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट, तो क्योंकि सौ ही शब्दों में लिखना है जब जिसमें हमें बताना भी है है क्या, और जिसमें ये भी बताना है क्यों होना चाहिए और क्यों नहीं होना चाहिए। तो छोटे छोटे से लाइंस में लिखने की कोशिश करेंगे। इस प्रोजेक्ट के तहत नए संसद भवन और केंद्रीय सचिवालय, जो दोस्तों केंद्र का नया सचिवालय है, वो दोनों बनाए जा रहे हैं, निर्माण किया जा रहा है, तथा इंडिया गेट से राष्ट्रपति भवन तक तीन किलोमीटर लंबे राजपथ में यह बन रहा है और इस प्रोजेक्ट में बीस हज़ार करोड़ रुपए व्यय होने की संभावना है। तो दोस्तों संसद भवन में पहले तो सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट में क्या बन रहा है, एक तो नया संसद भवन बन रहा है और एक केंद्रीय सचिवालय, दोनों बन रहे हैं। तो क्या पहले नहीं थे? बिल्कुल थे पहले, अभी हमारे पास संसद है, केंद्रीय सचिवालय भी है, लेकिन इतना बड़ा नहीं है जितनी बड़ी ज़रूरत है, है ना।
और दोनों हैं। अब इसका पुनर्निर्माण कर, किया जा रहा है, मतलब जो राजपथ है हमारा, राजपथ किसको बोलते हैं? राष्ट्रपति भवन से लेकर इंडिया गेट तक का जो तीन किलोमीटर का रास्ता है उसे राजपथ बोलते हैं। आप सबने देखा भी होगा, कभी दिल्ली घूमने गए होंगे तो राजपथ पे ज़रूर गए होंगे, है ना। पर्यटन स्थल है वो हमारी राष्ट्रीय राजधानी का। तो दोस्तों इस तीन किलोमीटर के क्षेत्र में यह सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट पूरे तीन किलोमीटर के क्षेत्र में बन रहा है। पुरानी इमारतों को तोड़ा जा रहा है और उसकी जगह नया संसद भवन और केंद्रीय सचिवालय बनाया जा रहा है। और इसमें लागत पता है कितनी आ रही है? बीस हज़ार करोड़ रुपए। सोच रहे हो बीस हज़ार करोड़ रुपए कितनी है? हमारी जो रिफाइनरी है ना राजस्थान की बाड़मेर वाली, उसकी लागत है तैंतालीस हज़ार करोड़ रुपए कुछ, है ना, और इसकी लागत है बीस हज़ार करोड़ रुपए। तो आप सोच रहे हो कितने ज़्यादा पैसे खर्च हो रहे हैं, लेकिन बिल्कुल ज़रूरी भी है दोस्तों कि एक देश है तो देश के विकास के लिए ऐसी चीज़ें भी ज़रूरी हैं, है ना, क्योंकि इनसे एक तो पर्यटन भी बढ़ता है, दूसरा देश की शान के लिए भी ऐसी चीज़ें बहुत ज़रूरी होती हैं दोस्तों, क्योंकि हमारे लिए हमारे जो पूर्वज हैं कितनी सारी चीज़ें छोड़ के गए हैं। किसी ने इंडिया गेट बनाया, किसी ने लाल किला बनाया, किसी ने ताजमहल बनाया। ये नहीं होता तो हमारा देश विश्व के सात आश्चर्यों में कहीं नाम होता क्या? नहीं होता ना। तो ज़रूरत तो है ऐसी चीज़ों पे खर्च करने के, देश को सुंदर बनाने की। लेकिन फिर क्यों आलोचनाएं हो रही हैं इसकी? क्या ऐसा हो गया कि इसकी आलोचना करनी पड़ रही है? तो वही चीज़ें हम देखेंगे। तो सबसे पहले केंद्र के अनुसार प्रोजेक्ट के पक्ष में तर्क क्या है, क्यों बनना चाहिए सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट, क्यों चलाया जा रहा है? तो दोस्तों पहला तर्क है कि वर्तमान का जो संसद का संसद भवन है उसका निर्माण 1927 में हुआ था, जो वर्तमान में द्विसदनीय व्यवस्था के अनुकूल नहीं है। उन्नीस सौ सत्ताईस में बना हुआ है दोस्तों हमारा जो संसद भवन है वर्तमान वाला, जो आज़ादी से पहले तक का पहले बना हुआ है अंग्रेजों के समय में, है ना। तो दोस्तों सत्ताईस और अभी देख लो दो हज़ार इक्कीस चल रही है, लगभग सौ साल पुराना ही हो गया है ना, छः साल बाद सौ साल हो जाएंगे, तो बहुत पुराना हो गया। तो हमें ज़रूरत है। उस टाइम पे दोस्तों जनसंख्या कितनी कम थी, अब कितनी ज़्यादा है। उस टाइम पे कितने से लोग बैठते होंगे संसद में, अब तो कितने ज़्यादा बैठते हैं। तो ज़रूरत बिल्कुल है हमें, है ना। वो द्विसदनीय व्यवस्था भी नहीं थी उस टाइम पे, है ना। तो लो, लोकसभा और राज्यसभा दो सदन थोड़े थे उस टाइम पे। अभी ज़रूरत है इसलिए बनना चाहिए। दूसरा दोस्तों, भविष्य में लोकसभा और राज्यसभा के सदस्य संख्या में वृद्धि होगी, उस हेतु संसद में कम स्थान है। दोस्तों कहा जा रहा है कि इस बार की जो जो परिसीमन आयोग बनता है दोस्तों, हमेशा परिसीमन आयोग के आधार पर ही सदस्यों की संख्या तय होती है। अच्छा, आप लोग बताइएगा कि वर्तमान में जो लोकसभा और राज्यसभा की सदस्य संख्या है वो कितने वर्षों तक तय है? अभी तो मैं लिख ही देती हूँ यहाँ पे, कितने वर्षों तक तय है, मतलब कब बदलेगी, कब बदलने की संभावना है, संभावना नहीं है, कब बदलेगी। हमारे यहाँ पे कुछ संशोधन किया गया है कि इस वर्ष तक तो यथा ये जो स्थिति है वही रहेगी और इस वर्ष बाद चेंज किया जाएगा। तो वो कौन सा वर्ष है, ठीक है। तो दोस्तों वो वर्ष आने वाला है और इसके पश्चात जो हमारी लोकसभा की सदस्य संख्या अभी कितनी है, पाँच सौ है ना, और जो राज्यसभा में है 245 के लगभग। तो दोस्तों लगभग दुगने हो जाएंगे ये दोनों ही सदस्य, और इतने लोगों के लिए बैठने के लिए अभी जगह नहीं है, है ना, तो इसलिए भी नए भवन की ज़रूरत है। तीसरा है दोस्तों, हमारा जो केंद्रीय सचिवालय है वो है तो सही, लेकिन कई सारे भवन हैं जो उसके किराए पे ले रखे हैं, तो उनका खर्चा भी देना पड़ता है। तो अगर हम नया केंद्रीय सचिवालय बना लेंगे तो ये खर्चा भी कम हो जाएगा। फोर्थ है दोस्तों, मौजूदा जो संसद भवन है वो भूकंप रोधी नहीं है, कमज़ोर हो गई है इमारत, अग्नि सुरक्षा भी नहीं है, अतः सांसदों की सुरक्षा संबंधी खतरे भी हैं। तो वर्तमान में जो बोल रहे हैं कि जो भवन है दोस्तों उसमें भूकंप, क्योंकि पहले इतनी टेक्नोलॉजी ही नहीं थी, अग्निरोधी भी नहीं है, इमारत भी सौ साल लगभग होने को आए तो कमज़ोर हो गई है। तो हमारे देश के दोस्तों प्रधानमंत्री वहाँ बैठते हैं, राष्ट्रपति वहाँ बैठते हैं, उपराष्ट्रपति बैठते हैं, जो हमारे देश के सबसे इम्पोर्टेंट सदस्य होते हैं वो वहाँ बैठते हैं। तो आपको पता है उनकी सुरक्षा करना तो हमारी जिम्मेदारी है, वो नहीं होंगे तो देश चलेगा नहीं, है ना। तो इतने बड़े-बड़े लोग अगर वहाँ बैठ रहे हैं तो ज़रूरत है कि उनको पूर्ण सुरक्षा मिले, इस हेतु भी नए संसद भवन की हमें ज़रूरत है। और फिफ्थ पॉइंट है दोस्तों, नया भवन इको फ्रेंडली होगा, जिससे पर्यावरण प्रदूषण कम होगा। कहते हैं कि जो वर्तमान संसद भवन है ना, वो उसमें आने के लिए जो नेता लोग हैं उनको कई सारी गलियों में घूम के आना पड़ता है, ठीक है। लेकिन जो नया संसद भवन बनाएगा वो बनेगा वो इस तरह से इंटरलिंक किया जाएगा कि डायरेक्ट मेट्रो स्टेशन से लिंक कर दिया जाएगा, है ना। और बहुत सारी चीज़ें भी ऐसे यूज की जाएंगी दोस्तों, पॉल्यूशन फ्री भी होगा, है ना। बहुत सारी चीज़ें आजकल इतनी सारी टेक्नोलॉजी चल गई कि उसमें से पॉल्यूशन नहीं होगा बिल्कुल भी। तो कह रहे हैं इको फ्रेंडली होगा, मतलब पर्यावरण अनुकूल होगा, प्रदूषण नहीं होगा। तो एक ये पॉइंट भी बोला जा रहा है। तो ये पांच पॉइंट है दोस्तों, आपको भी बिल्कुल सही लग रहे होंगे कि बिल्कुल सही बात है, इतनी सारी ज़रूरत भी है, पुराना भी हो गया है, है ना, फिर किराए में भी कुछ चीज़ें चल रही हैं, फिर प्रदूषण भी होता है, तो हमें ज़रूरत है कि नया भवन बनना चाहिए। अब दोस्तों असली चीज़ आती है कि अब आलोचना हो क्यों रही है, रोज़ इसकी आलोचना आती है तो क्यों हो रही है दोस्तों। सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट में बड़ी धनराशि व्यय हो रही है। वैश्विक महामारी के समय इतनी बड़ी धनराशि कोरोना प्रबंधन के खर्च में की जाए, ना कि सरकारी भवन में। सबसे बड़े आलोचना का सब्जेक्ट यही है दोस्तों। बीस हज़ार करोड़ रुपए, बीस हज़ार करोड़ रुपए कितनी बड़ी रकम होती है। अभी लोग मर रहे हैं, वैक्सीन नहीं मिल रही है, हॉस्पिटल्स नहीं है, बेड नहीं है, वेंटिलेटर नहीं है। उस समय हम क्या कर रहे हैं, अपने सांसदों के लिए, अपने प्रधानमंत्री के लिए नया भवन बना रहे हैं। भाई भवन ज़रूरी है या देश ज़रूरी है, लोगों की जान ज़रूरी है। अगर लोग ही नहीं बचेंगे तो तुम किस में चलाओगे संसद, किसके लिए चलाओगे, नेता कौन तुम्हें वोट देगा, है ना। हो सकता है कि आपने कंट्रोल नहीं किया, देश का देश ख़त्म हो जाए, पहले हुए हैं कई बार ऐसा, है ना। तो दोस्तों सबसे ज़्यादा ज़रूरी इस टाइम पे क्या है, कोरोना से निपटना। और कोरोना से निपटने के लिए आपको पता है कि हमने कितने ज़्यादा पैसे हम खर्च कर रहे हैं और कितने ज़्यादा पैसों की हमें ज़रूरत है। हर स्टेट के गवर्नमेंट है जो हाय तबाह मचा रही है, हमें ऑक्सीजन नहीं मिल रहा, हमें ये नहीं मिल रहा, वो नहीं मिल रहा, हमारे वैक्सीन्स कम आ रही हैं। तो दोस्तों यहाँ पे ज़रूरत है बीस हज़ार करोड़ रुपए सेंट्रल विस्टा में खर्च नहीं करके।
लोगों की जान बचाने में खर्च की जाए। केंद्र को ऐसा होना चाहिए कि लो ये लो पैसे, हम आपको जचा के पैसे देंगे, हम आपको ऑक्सीजन भी देंगे, हम आपको वेंटिलेटर भी देंगे, बस लोगों की जान नहीं जानी चाहिए, जान बचाइए, बाकी सारी चीज़ें बाद में। इस साल के सारे बजट कैंसिल कर दिए जाएं, इस साल कोई नई स्कूल नहीं बनेगी, कोई नई ट्रेन नहीं चलेगी, कोई नई सरकारी भवन नहीं बनेगा, कोई भी नया कुछ भी नहीं बनेगा। इस साल ज़रूरत है लोगों की जान बचाने की, तो तुम जान बचाओ, बाकी सारी चीज़ें बाद में होती रहेंगी, है ना। ये सबसे बड़ी नीड है आज के टाइम की। इसी वजह से दोस्तों आलोचना हो रही है कि इतनी बड़ी राशि आज ज़रूरत है कोरोना काल में खर्च करने की, कोरोना के प्रबंधन के लिए खर्च करने की, ना कि भवन बनाने के लिए। भवन तो बाद में भी बनते रहेंगे, आज ही कौन सा गिर रहा है वो, आज ही कौन सी जनसंख्या बढ़ रही है, आज ही कौन से मेंबर बढ़ रहे हैं। तो हम जिंदा रहे तो बाईस में बन जाएगा, तेईस में बन जाएगा, चौबीस में बन जाएगा। और बिल्कुल वाजिब कारण भी है कि होना चाहिए ऐसा ही। दूसरा कारण क्या है कि इन्होंने जो कहा था ना कि इस प्रोजेक्ट से प्रदूषण कम होगा, इको फ्रेंडली होगा, तो कई सारे विशेषज्ञों की ये राय है कि दोस्तों ऐसा कुछ इसमें किया नहीं जा रहा, प्रदूषण कम होगा, ये सब बकवास बातें हैं। प्रदूषण कम होगा कि भाई पहले गाड़ियाँ घूम के आती थी, अब डायरेक्ट मेट्रो से लिंक किया जाएगा। कौन सा सांसद है जो मेट्रो में आएगा दोस्तों, सब अपनी अपनी गाड़ियों से ही आएंगे, तो सब बकवास बातें हैं। हाँ, टेक्नोलॉजी ज़रूर नहीं ली जा सकेगी, लेकिन ये ज़रूर है कि इतना बड़ा भवन बन रहा है, इतनी सारी इमारतें तोड़ी जा रही हैं, नई इमारतें बनाई जा रही हैं, तो प्रदूषण बढ़ेगा ना कि कम होगा, है ना। अब विपक्ष में बोलना है तो ऐसे टॉपिक्स भी देने ही पड़ेंगे अपन को। और थर्ड है दोस्तों, विभिन्न विभाग और मंत्रालय बनने से हो सकता है कि इस क्षेत्र में सामान्य लोगों का आवागमन बंद हो जाए। एक खतरा ये भी है दोस्तों कि अब पूरा प्रोजेक्ट में एक तरह से संसद ही होगी पूरे तीन किलोमीटर के एरिया में, तो हो सकता है अब लोगों को घूमने ना दिया जाए, अब टूरिज्म को वहाँ बंद कर दिया जाए, क्योंकि सिक्योरिटी का इशू भी हो जाता है, है ना, आगे चल के, तो कि ऐसे ही लोग इस एरिया में नहीं जा सकते। ऐसे आज जो राजपथ इतना बड़ा घूमने का क्षेत्र हो सकता है, आगे हमें देखने को नहीं मिले, तो मतलब ये कंफर्म नहीं है, लेकिन एक इशू जताया जा रहा है, एक कंसर्न जताया जा रहा है, है ना। तो आलोचना में हम ये दो तीन पॉइंट लिख सकते हैं। फिर निष्कर्ष के रूप में हम कहें तो निष्कर्ष तक कहा जा सकता है कि ज़रूर देश में समय के साथ संसद भवन का नवोन्मेष होना चाहिए, लेकिन महामारी के इस आपातकाल में हमें ज़्यादा ज़रूरत अस्पतालों, डॉक्टरों, वेंटिलेटर्स और वैक्सीन्स में निवेश करने की है। अतः मेरी नज़र में कुछ दिन यह प्रोजेक्ट स्थगित कर दिया जाना चाहिए, जब स्थिति नॉर्मल होगी तो फिर से शुरू कर देंगे। तो निष्कर्ष के रूप में दोस्तों हम अपने विचार रख रहे हैं कि भाई मेरी नज़र में संसद भवन बनना चाहिए, किसने कहा नहीं बनना चाहिए, बहुत ज़रूरत है हमें एक नए संसद भवन की, बहुत ज़रूरत है देश में नए नए से मॉन्यूमेंट्स बनने की, है ना, तो बनना चाहिए। लेकिन महामारी के इस आपातकाल जैसा ही हमारे देश में लगा हुआ है, आज हमें ज़रूरत किसकी है, अस्पतालों की, डॉक्टर्स की, वेंटिलेटर्स की, हमें इन सब की ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों आज इन सब में निवेश करना चाहिए, लोगों की जान बचाई जानी चाहिए, वैक्सीन ज़्यादा से ज़्यादा बनाई जानी चाहिए। सीरम को बोलना चाहिए कि भाई तुझे जितने पैसे चाहिए हम देंगे, लेकिन तू वैक्सीन बना, है ना। कोविशील्ड वाले को, भारत बायोटेक को भाई जितने पैसों की ज़रूरत है, जितने और कार्मिक आपको लगाने हैं, जितने साइंटिस्ट चाहिए सब ले आओ, लेकिन वैक्सीन बनाओ, कितनी फैक्ट्रियाँ लगानी है लगाओ।
ऑक्सीजन कितनी चाहिए, नई नई फैक्ट्रियाँ लगाओ, एक दिन में सौ मजदूर काम करते हैं, हज़ार लगा दो कि ऑक्सीजन ऑक्सीजन प्लांट जो एक साल में बनता है उसे दो महीने में बना दो, है ना, वहाँ पे पैसे खर्च करो। <clears throat> अभी ज़रूरत उस चीज़ की है, अभी ज़रूरत विस्टा प्रोजेक्ट की नहीं है। हाँ, बनना चाहिए लेकिन कुछ समय के लिए स्थगित कर देना चाहिए और आने वाले समय में जब भी स्थिति नॉर्मल होगी नया प्रोजेक्ट बना लिया जाएगा। तो ये था दोस्तों आज का क्वेश्चन। तो कैसा लगा सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट? अगर आप हिंदू पढ़ते हो, भास्कर और जो पत्रिका है उसमें कोई बहुत ज़्यादा अच्छी न्यूज़ मुझे लगती नहीं है, क्योंकि इतनी ज़्यादा ये मतलब अच्छी बातें नहीं करते हैं, एक दूसरे पक्ष की बुराई करता है, दूसरा एक पक्ष की बुराई करता है। लेकिन हिंदू थोड़ा सा दोस्तों मतलब बड़े-बड़े लोग होते हैं, विशेषज्ञ होते हैं ना, वो लिखते हैं तो उनकी एक राय होती है, वो बड़ी शानदार वाली लगती है और उसमें आवाज़ उठाई जाती है दोस्तों सरकार के ख़िलाफ़, क्योंकि मतलब थोड़ा सा ऐसे लगता है कि वो अपने जैसे बच्चों के लिए बना हुआ है जो किसी भी सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहे हैं। अपन को अब भास्कर पत्रिका में ये मरने वाली और ये सारी खबरें ज़्यादा होती हैं, तो वैसी खबरें अपने एग्ज़ाम्स के लेवल से देखें तो काम की नहीं है। हाँ, दैनिक जीवन में क्या हो रहा है इधर उधर वो जानने के लिए ज़रूरी है, इसलिए पढ़ना चाहिए। लेकिन अगर एक अपन को ऑफिसर्स वाला व्यू रखना है हर चीज़ के पक्ष विपक्ष में, तो वहाँ पे हमें ऐसी चीज़ों की ज़रूरत हो जाती है। तो सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट के बारे में कई दिन से रोज़ लेख आ रहे थे, कोई ना कोई किसी का ट्वीट आ रहा था, किसी का कुछ आ रहा था, तो मैंने इसके बारे में सारे मैटर इकट्ठे किए और आप लोगों के सामने प्रस्तुत किया। तो सबसे पहले दोस्तों इस तरह से ही क्वेश्चन बनाना है। देखो ये पांच लाइन में मैंने क्या दिया, इंट्रोडक्शन दिया। ये शुरू के पांच लाइन जो है ये इंट्रोडक्शन की है, ये इंट्रोडक्शन दे दिया मैंने कि क्यों चर्चा में है, पहले लाइन में ये दे दिया, क्या है ये दे दिया, कितना खर्च हो रहा है ये दे दिया, ये हमारा इंट्रोडक्शन हो गया छोटे सा, है ना। फिर क्वेश्चन में पूछा क्या जा रहा है अब वो बताइए, पूछा यही तो जा रहा है चर्चा में क्यों है, तो दो तरह से चर्चा में है कि केंद्र सरकार क्या कह रही है और जो नहीं बनवाना चाहते हैं सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट को रुकवाना चाहते हैं वो क्या कह रहे हैं। तो दोनों तरह से हमने क्वेश्चन को सजा दिया कि केंद्र सरकार ऐसे कह रही है, और हमेशा पॉइंट्स में आंसर लिखिए जैसे मैंने लिखे हैं दोस्तों। कभी भी वो राम कहानी मत लिखना पैराग्राफ वाली, उसमें कम मार्क्स आते हैं, मतलब हमेशा नहीं लेकिन ज़्यादातर मामलों में कम आते हैं, है ना। तो आप कोशिश करना अभी से ऐसे ही लिखना। फिर आलोचना क्यों हो रही है ये भी लिख दिया, लेकिन लास्ट में हमें हमेशा पॉजिटिव अप्रोच के साथ ही ख़त्म करना है, लेकिन हमारी राय देना भी ज़रूरी है। तो हमारी राय के अनुसार हमने कहा कि भाई ठीक है, अच्छी बात है, बनना चाहिए, देश के लिए ऐसे मोन्यूमेंट्स होने चाहिए, लेकिन कुछ समय के लिए इसे स्थगित करना चाहिए। तो एक सकारात्मक विचार के साथ, एक अच्छी राय के साथ हमने हमारा आंसर ख़त्म किया। तो ये था दोस्तों आज का क्वेश्चन, उम्मीद है आपको अच्छा लगा होगा। अगर ऐसे ही क्वेश्चन आप और पढ़ना चाहते हो, लिखना चाहते हो, समझना चाहते हो तो बने रहिए मेरे चैनल पे।
दोस्तों के साथ शेयर भी करते रहिए और लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। बहुत सारे लोग हैं दोस्तों जो देख रहे हैं, मुझे पता चलता है, मतलब मेरे पास ये हैं, दिखाते हैं चैनल वालों को, लेकिन उन्होंने सब्सक्राइब नहीं कर रखा है। लगभग एट्टी परसेंट लोग ऐसे हैं जो विदाउट सब्सक्रिप्शन के देख रहे हैं। तो प्लीज़ प्लीज़ दोस्तों, अपील है आपसे कि सब्सक्राइब कर ले चैनल को। अगर आपको लगता है कि थोड़ा सा भी यूज़फुल है, आपने सब्सक्राइब कर रखा है, मतलब आप चैनल को देख रहे हो, आपको हेल्पफुल लग रहे हैं वीडियो, तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर ले। Thank you so much.